ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਸੈਲਾਨੀਆਂ ਦੇ ਕੋਵਿਡ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਦੇ ਉਲੰਘਣ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਚਿੰਤਤ ਹੈ। ਕਰੀਬ ਡੇਢ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਪਰਯਟਨ ਕਾਰੋਬਾਰ ਨੂੰ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਚਲਦੇ ਲੱਗੀ ਰੋਕ ਤੋਂ ਮਿਲੀ ਛੋਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਸੈਲਾਨੀ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਆਏ ਬਦਲਾਅ ਦੇ ਚਲਦੇ ਹਿਮਾਚਲ ਵਿੱਚ ਠੰਡਕ ਕਾਰਨ ਸੈਲਾਨੀ ਵਧਣਗੇ। ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਹਾਮਾਰੀ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਚੁਣੌਤੀ ਹੈ।
से बंदिशें हटी है तो कोरोना को पीछे छोड़ते हुए सैलानी बड़ी संख्या में हिमाचल प्रदेश में पहाड़ों का रुख कर रहे हैं। हिमाचल प्रदेश के ज्यादातर पर्यटन स्थलों पर सैलानियों की अच्छी खासी भीड़ जमती दिखने लगी। आप देख सकते हैं शिमला का मौसम कितना बेहद सुहाना है। इस वक्त हम शिमला के मशहूर मॉल रोड के पास खड़े हैं। आप देख सकते हैं मौसम कितना सुहाना हुआ है। शिमला में इस वक्त हल्की हल्की बारिश हो रही है, सुबह से हालांकि बारिश हुई है। ऐसे में पहाड़ों पर पहुंचने वाले सैलानियों की संख्या और ज्यादा होती दिखाई दे रही है। लेकिन इससे एक चिंता भी सरकार ने जाहिर की है कि अगर सैलानियों का इतनी बड़ी संख्या में पहाड़ों की तरफ रुख करना और कोविड नियमों की अनुपालन नहीं करना, ये एक बड़ी समस्या बन सकती है। मुश्किल से ही अभी कोविड खत्म भी नहीं हुआ था कि पहाड़ों में सैलानियों की जो कोविड नियमों की अवहेलना है वो सरकार और साथ में कोर्ट की चिंता का भी विषय बनने लगी है। सरकार ने हालांकि जो हॉटस्पॉट है हिमाचल प्रदेश के, वहां अतिरिक्त पुलिस बल की भी तैनाती कर दी है। लेकिन सबसे बड़ी चिंता सरकार की यही है कि पर्यटन कारोबार चलते रहना चाहिए, क्योंकि हिमाचल प्रदेश की आर्थिकी का सबसे बड़ा साधन पर्यटन ही है। लेकिन जिस तरह से देश भर में हिमाचल प्रदेश के पर्यटन स्थलों की जो तस्वीरें वायरल हो रही है, जिसमें सैलानी कोविड नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, वो सरकार की चिंता का विषय बनता दिखाई दे रहा है। हालांकि सरकार ने इसके लिए पुलिस बल की अतिरिक्त तैनाती भी कर दी है, लेकिन सबसे बड़ी बात यही है कि क्या जो लोग अभी कुछ दिन पहले ही त्राहिमाम मचा रहे थे कि बेड नहीं मिल रहे हैं, ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, वो इतना जल्दी कोविड नियमों।